A2b2 study की यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं UP polytechnic entrance 2022 को देखते हुए diploma in pharmacy का यानी कि d pharma का question paper. दोस्तों, हमारी दो वीडियो क्लासेस ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोड कर दी गई हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो हमारी प्लेलिस्ट में विजिट करें और उन वीडियोस को अवश्य रूप से देख लें। आज की जो हमारी क्लास है वो रेडियो एक्टिवता यानी कि रेडियो एक्टिविटी की क्लास है। दोस्तों, हमारी ये तीसरी क्लास होने वाली है जिसमें हम आपको रेडियो एक्टिवता से आने वाले एग्जाम में जितने भी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं उन सभी प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और पूरे चैप्टर को हम आज कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो पर लास्ट तक बने रहें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारी हर वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, रेडियो एक्टिवता में सबसे पहले हम इसके परिचय को देख लेते हैं कि रेडियो एक्टिवता है क्या। तो दोस्तों, वे तत्व जो प्रकृति में, वे सभी तत्व जो कि प्रकृति में स्वतः विघटित रहते हैं, वे सभी तत्व रेडियो एक्टिव तत्व कहलाते हैं। इनसे निकलने वाली किरणें रेडियो एक्टिव किरणें कहलाती हैं तथा इनका यह गुण रेडियो एक्टिवता कहलाता है। दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रेडियो एक्टिवता इस चैप्टर से अधिक से मास अधिक से अधिक मात्रा में एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सभी ज्ञात तत्वों के समस्थानिक जिनका कि परमाणु क्रमांक तिरासी से ज़्यादा होता है, वे सभी तत्व रेडियो एक्टिव तत्व कहलाते हैं। रेडियो एक्टिवता की खोज फ्रांस के भौतिक शास्त्री, दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी। तो रेडियो एक्टिवता की खोज फ्रांस के भौतिक शास्त्री हेनरी इरविन नाम के व्यक्ति ने की थी, जो कि अठारह सौ छियानवे यानी 1896 में इसकी खोज की, की गई थी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं रेडियो एक्टिव किरणों के प्रकार, क्योंकि रेडियो एक्टिव किरणें होती हैं उनके तीन प्रकार की होती हैं, अल्फा, बीटा और गामा। इनके नाम आपने सुने होंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अल्फा कण की। अल्फा पार्टिकल जो दोस्तों होती हैं, अल्फा कण हीलियम परमाणु के नाभिक होते हैं तथा प्रत्येक में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन तथा दो इकाई धनात्मक आवेश होता है। दोस्तों अल्फा कण जो होता है ये धनावेशित कण होता है, ये भी आपको याद रखना है। ये प्रबल चुंबकीय तथा विद्युत क्षेत्र में ऋण प्लेट की ओर विक्षेपित होने वाली किरणें होती हैं। इसे हीलियम तथा टू फोर अल्फा संकेत द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों अल्फा किरण को ये और ये दोनों तरीके से इसको हम व्यक्त करने का यूज करते हैं।
दोस्तों, अगला हमारे पास एक चार्ट है जो कि अल्फा, बीटा और गामा तीनों किरणों को एक तुलनात्मक रूप से अलग-अलग गुणों के आधार पे बांटा गया है इसमें है, जिनमें आप देख सकते हैं प्रकृति के आधार पर अल्फा किरणों को हीलियम यानी कि इस प्रकार डिनोट किया जाता है। बीटा किरणों को यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऋणावेशित किरणें होती हैं, जो जबकि आप जानते होंगे गामा किरणें जो होती हैं ये आवेश रहित होती हैं, यानी इनका जो इस पे भार होता है वो शून्य होता है और इसे फोटान इनके अंदर आ जाएगा। अगर आगे देखेंगे आप तो आवेश, द्रव्यमान, संगठन, स्रोत, वेग, ऊर्जा, भेदन शक्ति, गैसों को आयनित करने की क्षमता, चुंबकीय तथा विद्युतीय क्षेत्र में विक्षेपण, जे यानी कि जिंक सल्फाइड और फोटोग्राफी प्लेट पर इन किरणों का अलग-अलग क्या प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा जैविक पदार्थों पर भी इन तीनों किरणों का क्या इफेक्ट पड़ता है, यानी क्या प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा ही दोस्तों मानव जीवन पर यानी कि आप जानते होंगे कि अल्फा, बीटा और गामा इन किरणों का यूज करके एक्सरे मशीनों में भी इसका यूज किया जाता है। यहाँ पर एक्स किरणें का यूज किया जाता है। तो इन तुलनात्मक अध्ययनों के लिए ये जो चार्ट है, इन चार्ट का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसका आप डिटेल में अध्ययन कर लीजिएगा। इससे आपके प्रत्येक प्रश्न बनने के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इनके आंकड़े जो है ये आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन्हें आप बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिएगा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम चलते हैं आगे। दोस्तों अब हम देख लेते हैं अल्फा व बीटा किरणों की उत्पत्ति कैसे की गई थी। दोस्तों अल्फा किरण के उत्सर्जन से परमाणु क्रमांक में दो इकाई की तथा द्रव्यमान संख्या में चार इकाई की कमी होती है। दोस्तों इस पर आपके न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी बनते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं पोलोनियम का जो परमाणु क्रमांक है वो चौरासी है, वही उसका जो परमाणु भार है वो दो सौ पंद्रह है। इसमें से एक अल्फा कण आपका निकल जाता है तो आपका क्या हो जाता है, ये आपका पीबी यानी कि लेड बन जाता है, जो कि इसके आप देखेंगे परमाणु क्रमांक में दो की कमी हो गई है। वहीं इसका जो परमाणु भार है इसमें चार की यानी चार इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है। तो दोस्तों इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि अगर किसी भी परमाणु से एक अल्फा कण निकल जाता है तो उसके परमाणु क्रमांक में दो की, वहीं उसके परमाणु भार में चार की कमी हो जाती है। दोस्तों इस पर आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगर आप इसे समझ जाएंगे तो आप इससे आने वाले कोई भी प्रश्न को चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे। उसी प्रकार बीटा कण जो है, एक कण बीटा के उत्सर्जन से द्रव्यमान संख्या में जो कोई परिवर्तन नहीं होता है, परंतु परमाणु क्रमांक एक इकाई बढ़ जाता है। दोस्तों अल्फा कण के अकॉर्डिंग बीटा कण में केवल परमाणु क्रमांक में ही इसके अंतर आता है। यहाँ की आप देख सकते हैं, यहाँ पे बिस्मथ आपकी धातु ही है, जिसमें तिरासी इसका परमाणु क्रमांक है, वही उसका जो भार है वो परमाणु भार दो सौ तेरह है। दोस्तों इसमें जब एक आपका बीटा कण निकल जाता है यानी अलग होता है तो इसके परमाणु भार में तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे दो सौ तेरह, दो सौ तेरह दोनों बराबर होते हैं, पर इसके जो परमाणु क्रमांक होता है इसमें आपका एक की कमी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे तिरासी से यहाँ पे चौरासी होता है।
सॉरी एक की वृद्धि हो जाती है दोस्तों। यहाँ पे आपने देखा होगा परमाणु क्रमांक एक इकाई बढ़ जाता है। इसे आप ध्यान दीजिएगा, परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि हो जाती है यदि अगर आपके परमाणु से एक अल्फा कण निकल जाता है यानी अलग होता है। दोस्तों आई थिंक आप समझ गए होंगे। और इस पर आपको हम न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन भी करा देंगे, जिससे आपके इसके डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। अब चलते हैं हम आगे। दोस्तों अगला हमारा है समूह विस्थापन का नियम। दोस्तों सन 1931 ईस्वी में यानी 1931 में सोडी और फयांस नाम के दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने अल्फा तथा बीटा कण उत्सर्जन प्रभाव को प्रदर्शित करने के लिए समूह विस्थापन नियम प्रदान किया था। दोस्तों समूह उसी को ही समूह विस्थापन नियम के नाम से जाना जाता है। इसे हम थोड़ा छोटा कर लेते हैं। दोस्तों अल्फा तथा बीटा कण उत्सर्जित प्रभाव को प्रदर्शित करने के लिए समूह विस्थापन नियम का प्रतिपादन किया था। इस नियम के अनुसार एक अल्फा कण के उत्सर्जन से नए तत्व का आवर्त सारणी में स्थान मूल परमाणु से दो स्थान बाईं ओर तथा एक बीटा कण के उत्सर्जन से नए तत्व का स्थान एक स्थान दाईं ओर व्यवस्थित हो जाता है। तो ये भी आपको याद करना होगा। दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक हमारा है अर्ध आयु। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इससे आते हैं। और अगर आप रेडियो एक्टिवता यानी कि रेडियो एक्टिविटी पढ़ रहे हैं तो अर्ध आयु आपको जानना जरूरी होता है, क्योंकि अर्ध आयु से एग्जाम में निश्चित रूप से एक से दो प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं। और आपको इनका फार्मूला अगर याद होगा तो आप इसे चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे। एक रेडियो एक्टिव पदार्थ के किसी नमूने की आधी मात्रा विघटित होने में जो समय लगता है उसे पदार्थ की अर्ध आयु कहते हैं। यानी कि अगर आप अर्ध आयु को टी हाफ से डिनोट करें तो T half equal to zero point six nine three two, इसका वैल्यू आपको याद करना होगा, और बाई के। दोस्तों के की मात्रा जो है ये आपको यहाँ पे एग्जाम यानी कि आपके जो न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन होंगे उसमें आपको दिया होगा, जो कि के जो है यहाँ पे विघटन स्थिरांक कहलाता है। रेडियो रेडियो एक्टिव पदार्थ का औसत आयु जो होती है वो लैम्डा से डिनोट करते हैं। Lambda equal to one by K होता है इसकी औसत आयु। दोस्तों lambda equal to T half by zero point six nine three two equal to one point four four into T half, जहाँ पे टी हाफ मैंने आपको बता दिया है जो कि पदार्थ की अर्ध आयु होती है। दोस्तों अगला हमारा है नाभिकीय विखंडन। सन उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में आटो हान तथा फ्रिट्स स्ट्रासमैन नाम के दो वैज्ञानिक थे 1938 में, जिन्होंने ज्ञात किया था कि जब यूरेनियम 235 पर मंद गति से न्यूट्रॉनों की बौछार की जाती है तो यूरेनियम 235 का भारी नाभिक मध्यम द्रव्यमान के दो खंडों में विभक्त हो जाता है और इसके साथ बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जन होती है। इस नाभिकीय प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। दोस्तों नाभिकीय विखंडन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अतः वह प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक दो छोटे नाभिकों में टूट जाता है तथा अपार ऊर्जा उत्पन्न करता है, नाभिकीय विखंडन कहलाता है। दोस्तों आप समझ गए होंगे, जैसे कि कोई दो बड़ी परमाणुओं का आपस में टकराना और उससे टकराने के बाद बहुत ही अधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्पादन होना, यही आपका नाभिकीय विखंडन की क्रिया कहलाती है। आपको एग्जाम में आपको ये जो डेफिनेशन है ये आपको पूछे जाने का अनुमान है, क्योंकि पिछले एग्जामों में डेफिनेशन इसका वन लाइनर या टू लाइनर में पूछा गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि नाभिकीय विखंडन का यूज कहाँ होता है। तो दोस्तों नाभिकीय विखंडन की जो प्रक्रिया होती है इसका यूज हम परमाणु बम की इसी सिद्धांत पर कार्य करते हैं। इसके अलावा न्यूक्लियर रिएक्टर जो होता है एक विशेष प्रकार की भट्टी होती है जिसमें यूरेनियम 235 का नियंत्रण नाभिकीय विखंडन कराया जाता है। रिएक्टरों में कैडमियम की छड़ें न्यूट्रॉन अवशोषक का कार्य करती हैं। इन छड़ों को नियंत्रक छड़ कहते हैं। भारी जल तथा ग्रेफाइट का कार्य न्यूट्रॉनों की गति को मंद करना अर्थात ग्रेफाइट मंदक का कार्य करने से यूरेनियम 235 ईंधन का कार्य करता है। दोस्तों यूरेनियम 235 जो मैं बोल रहा हूँ, ये 235 जो है इसके परमाणु भार को प्रदर्शित करता है, इसलिए इसे यूरेनियम 235 के नाम से ही जाना जाता है। अगर आपने जहाँ जहाँ कहीं भी यूरेनियम दिखा हुआ देखा होगा वो कुछ इसी प्रकार आपने लिखा हुआ देखा होगा। दोस्तों नाभिकीय विखंडन के बाद हम बात कर लेते हैं नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया। दोस्तों आइए जान लेते हैं, नाभिकीय संलयन वह प्रक्रिया है जिसमें दो हल्के नाभिक संयोजित होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तथा अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पादन करते हैं, क्योंकि उत्पादन का कुल भार अभिकारक के कुल भार से कम होता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे दो हाइड्रोजन के परमाणु हैं, वहीं अगर इसमें दो परमाणु और जुड़ जाते हैं तो ये आपका दो हाइड्रोजन परमाणु में प्लस यहाँ पे फोर हो जाता है और आपकी अधिक मात्रा में ऊर्जा का भी उत्पादन होता है। दोस्तों ऊर्जा का उत्पादन दोनों ही प्रक्रिया में होती है, चाहे वो नाभिकीय संलयन हो या फिर नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया हो। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के आधार पर ही आधारित होता है, यानी कार्य करता है। उसी प्रकार रेडियो कार्बन काल कार्बनिक मूल की जो पुरातत्व वस्तुओं की आयु ज्ञात की जाती है उनमें भी हम इसी प्रक्रिया का यूज करते हैं, यानी नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया का यूज करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फार्मूला है जिससे हम किसी भी जीवाश्म धातुओं की या फिर वस्तुओं की आयु को ज्ञात करने में इस सूत्र का यूज करते हैं। यहाँ पर n equal to N zero one by two power n, जहाँ पर आप देखेंगे तो एन जो है, एन दोस्तों ये कुल समय बाई अर्ध आयु काल का ये फार्मूला है। वही सौर ऊर्जा का स्रोत जो होता है, मैंने आपको अभी ऊपर बताया था कि ये नाभिकीय संलयन की क्रिया पर ही आधारित होता है। दोस्तों एक समीकरण आपने बहुत बार पढ़ा होगा, अपने इंटरमीडिएट के क्लास में भी पढ़ा होगा कि आइंस्टीन का समीकरण, जिसे E equal to M C square से हर कोई अच्छे से जानता होगा। जब किसी तत्व के नाभिक का निर्माण अनेक प्रोटॉनों व न्यूट्रॉनों से मिलकर होता है तब उसमें से कुछ द्रव्यमान नष्ट हो जाता है जो ऊर्जा के रूप में उत्सर्जित होता है। इसे बंधन ऊर्जा के रूप नाम से जाना जाता है। यह ऊर्जा आइंस्टीन समीकरण equal to M C square के अनुसार ज्ञात की जाती है या फिर मुक्त होती है।
दोस्तों E equal to M C square ये फार्मूला अगर ज्ञात करना होगा, अगर आपको यहाँ पे किलोग्राम में वैल्यू दिया हुआ है तो अगर आप इसे प्रकाश की चाल यानी कि जो सी यहाँ पे है ये प्रकाश की चाल होती है, three into ten power eight, इसे आपको याद करना होगा। कभी कभी एग्जाम में आपको प्रकाश की चाल पूछा जाता है और पिछले एग्जाम में पूछा भी गया हुआ है। तो दोस्तों इसके बाद अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपकी ये वैल्यू आएगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यदि परमाणु द्रव्यमान की इकाई ए एम यू में हो तो द्रव्यमान क्षति हो तो नाभिक की वर्धन ऊर्जा जो होगी वो 931 मिली वोल्ट होगी, जो कि द्रव्यमान के गुणनफल के बराबर होता है। दोस्तों एक वैल्यू आपको ये नोट कर लीजिएगा, एक ए एम यू जो होता है वो आपका 931 मिली वोल्ट के बराबर होता है। प्रति न्यूक्लियन वर्धन ऊर्जा ज्ञात करने के लिए कुल बंधित ऊर्जा में अगर आप कुल न्यूट्रॉनों न्यूक्लियनों की संख्या से डिवाइड कर देते हैं तो आपकी न्यूक्लियन की जो बंधन ऊर्जा होती है वो आप ज्ञात कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं संकुलन गुणांक क्या होता है। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर संकुलन गुणांक का आपको फार्मूला याद होना चाहिए। अगर आपको एग्जाम में न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन में पूछ लेता है कि संकुलन गुणांक ज्ञात करना है तो आपको द्रव्यमान की जो क्षति होगी वो दिया होगा और इसके साथ द्रव्यमान की संख्या आपको दिया होगा, आपको ये फार्मूला याद करना है। और अगर दोस्तों इसमें आपको द्रव्यमान संख्या और समस्थानिक के द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या दिया हुआ हो तो आप इस फार्मूले का यूज़ करेंगे उससे सॉल्व करने के लिए। दोस्तों सी फोर्टीन जो है यानी चौदह जो है ये समस्थानिक का उपयोग हम अजीवी कार्बनिक वस्तुओं की आयु ज्ञात करने के लिए किया जाता है। सी ट्वेंटी सी फोर्टीन का यूज हम किसी भी जीवाश्म धातु या वस्तु की आयु ज्ञात करने के लिए कार्बन फोर्टीन का यूज करते हैं, ये आपको पता होगा। तो दोस्तों काफ़ी कम समय में हमने आपको पूरा वीडियो में जितना भी इसका चैप्टर में इतने भी प्रश्न बने जा, बन जाते हैं वे सभी प्रश्न मैंने आपको इस छोटे सी वीडियो में कवर कर दिया है। इस वीडियो के बाहर से आपके कोई भी प्रश्न नहीं बनेंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं, क्योंकि ये जो मैं आपको मटेरियल दे रहा हूँ ये सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है और ये अरिहंत प्रकाशन की बुक से ही ली गई है। तो दोस्तों आई थिंक आपके जितने भी इस चैप्टर से डाउट्स होंगे वो सभी क्लियर हो गए होंगे। कोई भी अगर इस चैप्टर से डाउट्स है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कर दें। अगली वीडियो में हम आपको इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन जितने भी बनते हैं उसे कराने का प्रयास करेंगे और इसके जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं उन प्रश्नों को भी हम इस वीडियो में, इसकी आने वाली अगली वीडियो में सॉल्व कराने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिस दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। हमारे चैनल पर आपको पिछली फिजिक्स, Chemistry के अलावा बायोलॉजी की भी क्लासेस मिल जाएंगी। हम जल्द आपको मैथ की क्लासेस भी प्रोवाइड कराने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।